नमस्कार दोस्त मैं रभी कुमार पांडे और मैं आप लोगों को ले के आए हुए ग्राम पंचाइत में आप लोगों को बताना चाहूंगा कि मैं अभी फिलहाल खड़ा हूँ खिर खोरी ग्राम पंचाइत के दक्षिट तोला में यहां दक्षिट तोला में आप लोगों को बताना चाहूंगा कि सरपंच के द्वारा एक डैम बनाना जा रहा था और वो जो है इतना बनाया गया है आप लोगों को मैं दिखाऊंगा यहां पर कि यह डैम है जिसका सरवे उन्होंने करवाया था किस तरीके से करवाया था ही है गाओं का बिखाश करना लेकिन देखिए आप किस तरीके से यहां पर बिकास किया गया है वहाँ पर बंदर भीदेख रहा कि कईसे बिकास किया गया है एक इनसान की था यहा है यह बिचाख वे Caesar मोगों को सिर्फ नीचे विचाई आती है यह गित्टी यहां पर ढर्ट इसके बाद आप लोगों को मैं यह भी पताना Yamagaki इसके बाद जह सिकाइत किया गया तब वह गिट्टी हुआ है क्या वह कि नहीं और सरपंच वह इतना कालेटिएude कि कारणाम horrifying नहीं मैं सोगको कwegen कमजोर नहीं है मैं आप लोगों को यह दिखाऊंगा यह डोर से देखां कि किस तरीके से बेस बनाया गया है नीचे जमीनी असतर से आप देख रहाएं यह डेम बना हुआ है इसका जो बेस है वो कम्प्लीट हो चुका है डेम बनाने की तैयारी ठी और इसी तैयारी में जो है मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि किसी ने सिकायत किया इसका जिसके चलते यह रुख गया है अब सोचिए आप ये कि ग्राम पंचायत का सदस्य है जो ग्राम पंचायत का सरपंच है उसके द्वारा इस तरीके से गर काम किया जा रहा है यह किस लिए बने हुए गाउं का विकास करने के लिए यहां पर पानी आपको मिलता जरूर ल अभी दो मिनिट के लिए है लेकिन यह जो है यहां ग्राम के हैं और ग्राम पंचायत की सदस्य हैं बराबर यहां पर बने रहते हैं क्या नाम है सर आपका यह कब बन रहा था ठंडी से बंथ है तो अभी जब से मने तीन बार तो खुदा आ चुका यह तीन वार इसकी बन चुका है यह ऑस्तर जो भी बना है नीचे का वह इसी से बना है इसका गांद आउड़ी không हुआ कि पना गर्म पंचायत के सरपनच अइब का वह आपनी गलती को मानें कि मैंने ऐसा काम किया नहीं मांते आ सब्सक्राइब लेकिन अभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर लगता है आपको कि ऐसे काम होना चाहिए था जी ऐसे नहीं होना चाहिए तो सब्सक्राइब लेकिन तो चलिए मैं आप से बात करूंगा क्या आपको क्या लगता है कि ग्राम पंचाइब कारे ऐसा ही होना चाहिए तो आप इसका जिम्मेदार उनको समझते हैं नहीं सब्सक्राइब उनको जुम्मेदार मैं नहीं समझते हैं क्यों नहीं समझते हैं इसके लिए अच्चा काम नहीं कर आते हैं मिट्टी वह यह जाएगी आपकी नुकसान कहीं न कहीं आपके गराम पंचायत का हो रहा है या नहीं हो रहा? तो आप क्या कहना चाहेंगे इसके वाले में? हम यह कहना कहते हैं सर्कांट हमाँ जो हैं क्या आपर तक गर creative यह सबहुना आपको ग्राम पंचायत में नहीं है और अब लोगों को यह भी बताना चाहूंगा कि अब तक की जितनी जनता है कहीं नहीं परेसान ही है क्योंकि मैंने थोड़ी से सर्वे किया जनकारी मैंने लिया तो यह पता चल रहा है कि जनता कहीं नहीं बहुत जादा परेसान है आप देख रहे हैं यहां पे कि लोग कितना परेसान रहते हैं आवास के लिए रोजी रोटी कपड़ा माकान के लिए यहां पे तो इस तरीके का डेम बना रहा है सिर्फ लूट के लिए कि पैसा पास हो जा और इसी कि ये सरपंची की वज़य से जो है हर जेत्र का हर गाउं का विकास रुख जाता है इस तरीके के जो सरपंच होते हैं वो इतने घटिया होते हैं कि इस तरीके के डैम बनाते हैं खुदवाई करते हैं मिट्टी वह रही है नुकसान हो रहा है ग्राम पंचायत का नुकसान से कोई लेना देना नहीं उनकी जेब भरी होनी चाहिए उनके घर का खर्चा चलना चाहिए उनकी गाड़ी का सरपंची का यह जो बोड है वो सरपंच का बोड जो लगा रहेना चाहिए इस तरीके के जो ह अगर धस के गिर जाएं तो मर जाएंगे गौवन्स खतम हो जाएगा इसकी पूरी तरीके से जिम्मेदारी जो है ग्राम पंचाइट की और सरपंच की ही होती है गौर से आपने देखा धन्यवाद अभी तक आप देख रहे थे तरन्टटीफोर न्यूज मैं रभीकुमार पा टामने देखा आपी मैं यूजोर स्पल्वारण में इसमाइट शेखा प्रेमें जाएट रहे होताएट वे जयरे होती हुआ अधर ख़ागाद यूजोर नहीं है और कि वेसे अध्याइट आप्रत की अधरत शुचिएट अधरण बहुएं बैस देखाएट की त्याएट व कि प्राइब बना रुटा नाँ प्राइब J.P. प्राइब प्राइब J.P. सबस्केंग